26 तारीक को हमारे यहां पर एक गटना रेपोर्ट हुई जिसमें कि एक दिनेश रागाव नाम के वेक्ति ने ये कंप्लेंड की कि उसे नोईडा सेक्टर 22 से बुग किया गया था ये टैक्सिका ड्राइवर है जो कि सुर्प बेजायर चलाता है इसे वहां से दो लोगों ने ब अदात मिला करके पिलाया उसके बाद में इसकी गाड़ी लेकर के वह परार हो गया यह विक्ति जब जगा जब इसको होश आया दिन में करीब ढाही-तीन बजे के असपास तब इस वेक्ति ने आ करके अग कम्पलेंट की जिसके बाद पुलिस ने इस गाड़ी का पता लगा हुए तीन और लोग इसमें रांड़ अप किये गए जिस तरह कि हम आज पांच लोग की गरबतारी आपको बता रहे हैं यह फुरी प्रोसेस इंविस्टिकेशन के बाद में पांच लोग हमारे हाथ लगें इस तरह की वारदात में और भी लोग शामिल है और यह एक अंतर रा आफाने हैं घाण को ले जाते हैं उनने स्क्राब करते हैं और इनके पार्ट सफ हैं अन्य वीकल में लागा कर आपके पर यह कैई वार। रूप से जो लड़के हैं पांचों वो उनमें से चार लड़के तो उत्रप्रदेश के मुलता रहने वाले हैं जिन्होंने अपना ठीकाना इस समय जोद्पूर में बनाया हुआ है दुकाने वहां पर इन्होंने खोल रखी हैं और वहीं पर लिजा करके यह स्क्रैप करते हैं यह लड़के हैं एक तो रियास खान है दूसरा शैफुत दीन तीसरा मुहम्मद रफीक चौथा रईस खान और पांचवा मुहम्मद जावेद मुहम्मद जावेद वर्तमान में भी उत्रप्रदेश में ही रहता है इनकी वारदात करने में शामिल होकर के वारदात को अंजाम देने के बाद वापस अपने गाउँ चला जाता है रियास खान जो है मुलता नागौर का रहने वाला है और फिलहाल जोदपुर में इसने अपनी दुकान कर रखी है जिसमें कि ये पार्ट्स को तोड़ करके अन्य वेकल्स में लगाने की प्रोसेस करता है इसमें मुख्य सर्गिना जो है वो हमारे पास में जानकरी में आरहा है एक अन्य वेक्ती है जो लगबक 60 साल की उम्रका बताया जा रहा है हम नाम का भी खुलासा नहीं कर रहें पर उसके पीछे भी हमारी टीम लगी हुई है और हम उम्मीद कर रहे हैं कि जल्दी हम उसे भी पकड़ लेंगे तो वह वीकल बाद में कहीं पर ट्रेसी नहीं होते हैं अगर वह किसी वीकल को बाद में बेशते भी हैं तो उसके नंबर चेंज कर देते हैं नंबर प्लेट चेंज कर देते हैं तो ये वीकल में इतने ज़्यादा बदलाव कर देते हैं अगर वो वीकल मिलता भी है तो कलर चेंज होता है वीकल का नंबर प्लेट और कागज सब फर्जी बनाते हैं ये तो वो वीकल दुबारा ट्रेसी नहीं होता तो इन तक लिंक नहीं जुड़ता है इस मामले में पकले जाने के बाद से हमें जैसा पता चल रहा है हमें लग रहा है बहुत बड़ी संख्या में वीकल्स को इस तरह से चुराया गया है और उनके पार्ट जो है अन्न वीकल्स में लगाए टीम कितने दिनों इस पार्फार कितने हैं देगे 26 तारीक वारदाथ रिपोर्ट हुई है तब से ही लगादा टीम इस पर काम कर रही है और इसलिए आज हम इसका खुलासा करें